Hello and welcome to maths for me. इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चंस करेंगे worksheet number four of chapter number one that is squares and square roots के ऑफ क्लास एट, जिसका हम लोग वर्कशीट नंबर थ्री तक के सभी क्वेश्चंस का सॉल्यूशन देखे थे। आप टॉप राइट कॉर्नर में विजिट करके या फिर डिस्क्रिप्शन में चेकआउट करके उन वीडियोस को देख सकते हैं अगर आपने नहीं देखा है तो। अब यहाँ पर हम लोग का वर्कशीट नंबर फोर का क्वेश्चंस देखेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन हम लोग का है find the squares square root of the following numbers by the long division method. यहाँ पर हम लोगों को लॉन्ग डिवीजन मेथड का यूज़ करके square roots फाइंड आउट करना है। तो हम लोग स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस से इसको सॉल्व करते जाएंगे। सबसे फर्स्ट स्टेप जो हम लोग का है वो है पेयर्स ढूंढना। पेयर्स कैसे ढूंढा जाता है, पेयर्स कैसे लगाया जाता है। जो भी नंबर हम लोगों का गिवन हो राइट साइड से पेयर लगाते हैं। जैसे यहाँ पर हम लोगों का टू डिजिट फोर डिजिट का नंबर है तो राइट साइड से जब इसमें पेयर लगाना स्टार्ट करेंगे तो ए जीरो और वन एक पेयर में आ गया और नाइन्टी एट दूसरे पेयर में आ गया। मान लेते हैं कि यहाँ एक और डिजिट रहता, एक और डिजिट सपोज यहाँ पर फाइव रहता, तो उस समय कैसे पेयर लेते हैं हम लोग। उस समय पेयर लेने के लिए हम लोग वन और फाइव को एक साथ किए, फिफ्टीन एक पेयर में आ गया। राइट साइड से पेयर बनाना है हम लोग को टू टू डिजिट का, और दूसरा पेयर बन गया एट और जीरो का। जो नाइन है वो अनपेयर्ड, उसको हम लोगों को क्या करना है, छोड़ देना है। नाइन को अनपेयर्ड रखा गया। अब यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं ये जो पेयर बन गया, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप हम लोग क्या करेंगे, डिवाइड करना स्टार्ट करेंगे। किससे डिवाइड करेंगे, सबसे पहले तो ये ओरिजिनली में क्या पेयर बनेगा उसको हम यहाँ पर पेयर बना के दिखाते हैं। पेयर यहाँ पर हम लोगों का बन गया जीरो वन एक साथ और नाइन एट एक साथ। तो यहाँ पर सेकेंड स्टेप में हम लोगों को क्या करना है, नाइन्टी एट को डिवाइड करना है, या जो भी यहाँ पर फर्स्ट में पेयर्ड या अनपेयर्ड रहे जो भी डिजिट या डिजिट्स, उसको हम लोगों को डिवाइड करना है। और डिवाइड ऐसे करना है कि जिस टेबल से डिवाइड कर रहे हैं उतने टाइम ही डिवाइड करना है। याद रखेंगे जिस टेबल से डिवाइड कर रहे हैं उतने टाइम ही डिवाइड करना है। जैसे फाइव से डिवाइड कर रहे हैं तो फाइव फाइव जा, सिक्स से डिवाइड कर रहे हैं तो सिक्स सिक्स जा। उसी बेसिस पर यहाँ पर देखना है, टेन से ऊपर हम लोगों को नहीं जाना है। तो यहाँ पर नाइन्टी एट है, तो नाइन्टी एट है तो नाइन्टी एट किसके टेबल में आ सकता है या उससे कम, तो नाइन्टी एट से कम एट्टी वन आ सकता है किसके टेबल में, नाइन के टेबल में। तो नाइन से हम लोग इसको डिवाइड करना स्टार्ट करेंगे। कितने टाइम में बोला गया, जि, जिसका टेबल ले रहे हैं उतने ही टाइम में। तो नाइन नाइन जा जितना आएगा यहाँ पर लिख देना है। कितना आ रहा है, एट्टी वन आ रहा है। यानी कि हम लोगों को क्या करना है, अब नेक्स्ट स्टेप है सब्ट्रैक्ट करने का।
तो सब्ट्रैक्ट किसमें से किसको करेंगे हम लोग, यहाँ पर जो 81 आया है और ये 98, 98 में से 81 को सब्ट्रैक्ट कर दिए, 8 में 1 गया 7 और 9 में 8 गया 1, 17 आ गया। और ये जो 9 है, ये जो 9 है उसमें 9 ही ऐड करेंगे, उतना ही ऐड कर देंगे यहाँ पर। तो 9 9 को ऐड करने के बाद कितना आ गया, 18 आ गया। स्टेप ये थर्ड स्टेप हम लोग का हो गया। फर्स्ट स्टेप पेयर बना लेंगे, सेकंड स्टेप किसी नंबर से जो ये फर्स्ट में पेयर्ड या अनपेयर्ड हम लोग का मिला है उसको डिवाइड करेंगे। जैसे 9 से 9 टाइम में 81 आ गया, अब 98 में 81 सब्ट्रैक्ट के 17 आया, और इधर जो 9 है 9 को 9 में ऐड कर देंगे। अगर सिंगल डिजिट यहाँ पर आता है, फर्स्ट में सिंगल डिजिट से ही डिवाइड करना है, 9 है तो 9 से ऐड कर देंगे। अब यहाँ पर 18 बना है तो यहाँ स्पेस मैंने छोड़ दिया है, स्पेस मैंने छोड़ दिया यानी कि सिंगल डिजिट यहाँ भी लेना है और आगे उसको ऐड करते जाना है। कैसे करेंगे हम लोग देखते हैं। उससे पहले का स्टेप क्या है, उससे पहले का स्टेप ये है कि ये जो डिजिट 0 और 1 बच गया इसको हम लोग को नोट डाउन कर देना यहाँ पर एज इट इज़। अब यहाँ पर 4 डिजिट का नंबर बच गया हम लोग का और यहाँ पर 2 डिजिट का नंबर है, यानी कि ऐसा नंबर हम लोग को ढूंढना है कि 1701 डिवाइड हो जाए, यानी कि 1 यूनिट प्लेस में आना चाहिए। तो ये किससे पॉसिबल है, क्या 181 से पॉसिबल है? अगर 1 पुट कर देते हैं तो 1 1 जब 1 होता है वो होगा नहीं होगा। 2 से पॉसिबल है, 2 से तो होगा ही नहीं, 2 2 जा क्योंकि 4 आता है, वंस प्लेस में 2 है तो 4 आता है, यहाँ 4 नहीं दिया हुआ है। और किससे पॉसिबल हो सकता है, और पॉसिबल हो सकता है हम लोगों का, और दूसरा हम लोग का पॉसिबल है 9। 9 एकमात्र ऐसा है जिसके यहाँ पर 1 आ सकता है। 3 के टेबल में नहीं आएगा क्योंकि 3 3 जो 9 होता है, 4 में नहीं आएगा, 4 4 जो 16, 5 में नहीं आएगा, 5 5 जो 25 होगा, यूनिट डिजिट 5 आ रहा है, 6 भी नहीं, 7 भी नहीं, 8 भी नहीं, 9 9 जो 81 होता है तो 1 आ रहा है यूनिट प्लेस में, यानी कि यहाँ पर हम लोग 9 ले लेंगे। तो 9 लेंगे और 9 से यहाँ पर ऐड करते जाएंगे। फर्स्ट डिजिट, फर्स्ट डिजिट को ही दोबारा लिख के ऐड करते जाना है, इसका आगे ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पर हम लोग का आंसर आ जाने वाला है, ये पूरा कट जाने वाला है, तो ये हम लोग ये प्रोसेस नहीं करेंगे। दूसरे क्वेश्चन में देखेंगे जिसमें 3 डिजिट 4 डिजिट में आंसर आने वाला होगा, उसमें ये आगे प्रोसेस बढ़ते जाएगा। तो यहाँ पर 189 लिख के ये एंड हो गया। कितने टाइम में आया उसको यहाँ लिखेंगे, ये इतने टाइम में आया 189, 9 जा कितना आ रहा है 1701। आप मल्टीप्लाई करके रफ में चेक कर लेंगे। अब क्या नेक्स्ट स्टेप में करना है, अब नेक्स्ट स्टेप में हम लोग को इन सबको सब्ट्रैक्ट कर देना है, दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कैंसिल आउट हो ही जाएगा, यानी कि हम लोग का आंसर आ गया square root of Nine eight zero one is equal to ninety nine. This is our answer for this question. फिर से हम लोग देखेंगे दूसरे क्वेश्चन को और ज़्यादा क्लियर होगा। यहाँ पर हम लोग पेयर ले लेंगे राइट साइड से, एक 61 का इधर पेयर हो गया, एक 65 का पेयर हो गया। तो सभी कॉलम्स का अलग अलग यूज़ है। ये वाला कॉलम जो है, ये दो लाइन दिया हुआ उसके बीच वाला कॉलम का यूज़ क्या है, सब्ट्रैक्ट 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 करते जाना है। और इधर एक्सट्रीम लेफ्ट में जो हम लोग का है कॉलम दिया हुआ, इसमें हम लोग को क्या करते जाना है, ऐड ऐड करते जाना है। और यहाँ पर जिस तरह डिवाइड करते हैं डिवीज़न का कोसेंट जो आता है उसी तरह से यहाँ पर वो पार्ट लिखते जाना है। तो हम लोग स्टार्ट करेंगे सबसे पहले 65 किसके टेबल में आता है या उससे कम, तो 8 के टेबल में 64 आता है। क्या बताया गया था फर्स्ट स्टेप में? फर्स्ट स्टेप में ये बताया गया है कि उसी नंबर का टेबल लेना है और उतना ही टाइम, जो नंबर का टेबल लेना है उतना ही टाइम मल्टीप्लाई करना है। जैसे 8 का टेबल लिए तो 8 टाइम मल्टीप्लाई करेंगे तो 8 8 जा कितना हो गया हम लोग का 64 हो गया। अब यहाँ पर हम लोग सब्ट्रैक्ट कर देंगे इसको। सब्ट्रैक्ट करने पर कितना आ रहा है, 1 आ रहा है, 0 यहाँ पर बच रहा है या कुछ जो भी बच रहा है उसको लिखने का ज़रूरत नहीं, 0 या कट कुट कर देंगे। अब 8 और 8 को ऐड कर देना है, यहाँ पर ऐड करने का वर्क करते जाना है, ऐड कर देंगे इसको। 8 8 कितना हो जाएगा, 16 हो जाएगा। यहाँ थोड़ा सा स्पेस रखें यहाँ नंबर पुट करने के लिए। अब ये 6 1 को यहाँ पर नोट डाउन कर देना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये 161 है और ये 16 है, तो 1 यूनिट प्लेस में किसके टेबल में आ सकता है, 1 से स्टार्ट करेंगे, 1 में आ सकता है, 9 में आ सकता है, 2 में पिछले भी क्वेश्चन में देखे थे। 1 के टेबल में 1 को 1 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 1 आता है यूनिट प्लेस में, और 9 को 9 से भी मल्टीप्लाई करते हैं तो भी यूनिट प्लेस में 1 आता है। तो यहाँ पर 161 है, 9 से करेंगे तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, 1 से ही हम लोग का ये डिवाइड होगा, 161 1 जा 161। तो जितने टाइम में आएगा उसको यहाँ पर लिखना है कितने टाइम में आया, और यहाँ पर जो वैल्यू आ रहा है उसको लिखना है। अब इन दोनों को हम लोग सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ये कैंसिल आउट हो गया यहाँ पर हम लोग का। तो ये हम लोग का प्रोसेस कंप्लीट हो गया, ये 81 आ गया। So square root of 6561 is equal to 81। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों का है 390625। यहाँ भी हम लोग सबसे फर्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, पेयर बनाएंगे राइट साइड से, तो पेयर बना लेंगे। यहाँ पर 25 फर्स्ट पेयर में आ गया, फिर 06 आ गया, फिर 39 आ गया। अब सेकंड स्टेप में हम लोग को क्या करना है, डिवाइड करना है। कैसे टेबल से डिवाइड करना है, ऐसे टेबल से डिवाइड करना है कि 39 या उससे कम आना चाहिए और उतने ही टाइम से डिवाइड करना है। तो ये किसके टेबल में पॉसिबल है, 6 के टेबल में। 6 6 या 36, थर्टी सिक्स आ गया। अब ये सिक्स यहाँ पर दोबारा लिख देना है और सिक्स सिक्स को ऐड करने पर कितना आ जाता है, ट्वेल्व आ जाता है। यहाँ पर थोड़ा सा स्पेस छोड़ देना है। उसके बाद थर्टी नाइन में थर्टी सिक्स सब्ट्रैक्ट करेंगे तो थ्री बचेगा और थ्री को लिखना है और जो नेक्स्ट पेयर है उसके दोनों ही डिजिट को यहाँ पर नोट डाउन कर देना है। जीरो सिक्स को नोट डाउन कर दिया। अब ट्वेल्व है यहाँ पर और थ्री जीरो सिक्स है, ये टू डिजिट का नंबर है, ये थ्री डिजिट का नंबर है। तो यहाँ पर ऐसा नंबर लाना है जिससे उतने ही टाइम मल्टीप्लाई करेंगे। जैसे वन लाएंगे तो वन ट्वेंटी वन वन जा, टू लाएंगे तो वन ट्वेंटी टू टू जा, थ्री लाएंगे तो वन ट्वेंटी थ्री थ्री जा। इस तरह नंबर हम लोग को चूज़ करना है। तो यहाँ पर हम लोग वो कौन सा पॉसिबल नंबर होगा, जैसे ट्वेल्व है तो ये टेबल पढ़ना स्टार्ट करेंगे, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स। तो थ्री टाइम हम लोग नहीं भेज सकते हैं, टू ही टाइम हम लोगों को भेजना होगा। टू टाइम में क्या आएगा, वन ट्वेंटी टू टू जा, तो यहाँ वन ट्वेंटी टू टू जा आ रहा है, यहाँ टू लिखना है क्योंकि जो यूनिट प्लेस होता है उतने टाइम हम लोग को मल्टीप्लाई करना पड़ता है। ये पिछले क्वेश्चन में ऐसा नहीं हो रहा होगा, यहाँ पर आप देख रहे होंगे क्योंकि यहाँ डिजिट्स ज़्यादा है। तो वन ट्वेंटी टू टू जा कितना आएगा, टू फोर्टी फोर, टू फोर्टी फोर यहाँ पर आ गया। अब ये वन ट्वेंटी टू लिखा हुआ है, इसका यूनिट प्लेस को यहाँ पर दोबारा नोट डाउन कर देना है। नोट डाउन करने के बाद इसको ऐड कर देना है। इधर का प्रोसेस क्या है, ऐड करने का, one twenty two into two, one twenty two plus two, one twenty four लिख के थोड़ा सा यहाँ पर स्पेस छोड़ देना है। और यहाँ पर वर्क क्या करना है, मिड में सब्ट्रैक्ट करने का, तो सिक्स में से फोर गया, टू बचा, यहाँ पर जीरो मीन्स टेन में से फोर जाएगा तो सिक्स बचेगा। यहाँ पर ये कैंसिल हो गया है, कुछ नहीं बचा है। अब सिक्स टू आ गया और इस टू फाइव को यहाँ पर क्या करेंगे, नोट डाउन कर देंगे। अब नेक्स्ट स्टेप है हम लोग का, नेक्स्ट स्टेप या लास्ट स्टेप ही बोल रहे हैं क्योंकि ये पूरा कैंसिल होने वाला है। यहाँ पर यूनिट प्लेस में फाइव दिया हुआ है, तो ऐसा नंबर लाएंगे जिसको उतने ही टाइम मल्टीप्लाई करेंगे फर्स्ट डिजिट में, तो सिक्स टू टू फाइव आ जाएगा। वो नंबर पॉसिबल है, फाइव यूनिट प्लेस में किसके टेबल में आता है, वो सिर्फ फाइव के टेबल में आता है। यानी कि वन टू फोर फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, जिससे मल्टीप्लाई करेंगे उसको यहाँ पर लिख देंगे, को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो हम लोगों का रिजल्ट आ जाता है सिक्स टू टू फाइव। आप रफ में मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं। अब इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, हम लोग के कैंसिल हो जाएंगे और हम लोग का रिजल्ट मिल गया यहाँ पर। आगे यहाँ पर हम लोग को प्रोसेस नहीं करना है क्योंकि आंसर यहाँ पर आ चुका है। जब ये कैंसिल हो जाएगा पूरा तो ये प्रोसेस इधर का लेफ्ट वाले का स्टॉप कर देना है। तो हम लोग का square root of three nine zero six two five का वैल्यू आ जाएगा six hundred twenty five. This will be our answer for this question.
अब नेक्स्ट नंबर हम लोग का है one zero eight two four one, one zero eight two four one. इसका मैंने पहले से ही पेयर लेके रखा है, तो पेयर ले लेने पर यहाँ पर वन जीरो एक पेयर में आया, एट टू एक पेयर में आया, फोर वन एक पेयर में आया, राइट साइड से पेयर लेने के बाद। तो वन जीरो हम लोग को चाहिए, वन जीरो यानी कि टेन, टेन किसके टेबल में आ सकता है, मैक्सिमम ढूंढना है हम लोग को। तो वन जीरो तो नहीं, टेन तो नहीं आ सकता है, लेकिन टेन से वन कम यानी कि नाइन आ सकता है। किसके टेबल में, थ्री के टेबल में। थ्री के टेबल में थ्री टाइम्स में आ जाएगा हम लोग का कितना, नाइन आ जाएगा। अब टेन में से नाइन को सब्ट्रैक्ट कर देंगे हम लोग, तो टेन में से नाइन को सब्ट्रैक्ट करने पर यहाँ पर वन बच गया हम लोग का, और थ्री यहाँ लिखा हुआ है तो दोबारा थ्री लिखना है हम लोग को और उसको ऐड कर देना है। थ्री थ्री ऐड होके सिक्स हो रहा है हम लोगों का। और अब नेक्स्ट स्टेप में हम लोग को क्या करना है, इसको नोट डाउन कर देना है। एटी टू है तो एटी टू को यहाँ पर नोट डाउन कर देंगे। अब ये थ्री डिजिट का नंबर है और ये वन डिजिट का नंबर है। अब हम लोग को देखना है कि कितने टेबल में ये आ सकता है, वन हंड्रेड एटी टू। तो अगर हम लोग वन से मल्टीप्लाई वन के टेबल में यानी सिक्सटी वन वन जा करें तो आ जाता है कितना, सिक्सटी वन, और सिक्सटी टू टू जा करें तो आ जाता है सिक्सटी टू टू जा आएगा हम लोग का वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर, और सिक्सटी थ्री थ्री जा आएगा वन हंड्रेड एटी थ्री। तो वो ज़्यादा आ, आ जा रहा है, एक ज़्यादा आ जा रहा है, एक भी ज़्यादा नहीं चलेगा, तो टू टाइम्स में हम लोग को मल्टीप्लाई करना होगा। यहाँ जितने टाइम में मल्टीप्लाई करना है ये यहाँ लिख देंगे क्वोशेंट में, और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे कितने टाइम्स में मल्टीप्लाई किया, सिंगल डिजिट यहाँ पर लिख देंगे। यहाँ पर सिक्स टू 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 जा कितना हो जाएगा, वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर हो जाएगा, उसको यहाँ पर लिखेंगे। अब सब्ट्रैक्ट करते जाएंगे, ट्वेल्व में फोर गया एट बचा, यहाँ सेवन हो गया, सेवन में टू गया फाइव बचा, और यहाँ टू लिखें, दोबारा टू लिख के ऐड कर देंगे इसको, तो ये ऐड होके सिक्सटी फोर हो जा रहा है, और ये सिक्सटी फोर हो जा रहा है। और आगे यहाँ पर क्या करना है, ये तो सब्ट्रैक्ट करके फिफ्टी एट आ गया, इस फोर वन को यहाँ पर नोट डाउन कर देना है। अब यहाँ पर देखना है कि किसके टेबल में आता है फाइव एट फोर वन। तो टेबल हम लोग अगर पढ़ें तो यहाँ पर बताया वन यूनिट प्लेस में किस में किस में आ सकता है, एक वन वन जा वन पॉसिबल है, दूसरा नाइन नाइन जा एटी वन पॉसिबल है। तो यहाँ पर टू डिजिट का नंबर है, वन टाइम में sixty four six forty one, one जा सिक्स फोर्टी वन ही आ जाएगा, इसके इक्वल नहीं आ रहा है। तो कितने टाइम में जाएगा, नाइन टाइम में जाएगा। सिक्स फोर्टी नाइन नाइन जा five eight zero one, five eight four one होगा। आप रफ में चेक कर सकते हैं, यानी कितने टाइम में गया, नाइन टाइम में गया। तो ये हम लोगों का कैंसिल हो जाएगा।
कैंसिल होते ही हम लोगों का प्रोसेस जो है वो स्टॉप हो गया। यानी कि अगर हम लोग square root of 108241 का बात करें तो इसका वैल्यू आ जाता है हम लोगों का 329। This will be our answer for this question. Next हम लोग का क्वेश्चन है 363609। तो इसको यहाँ पर पेयर्ड जब किया गया है राइट साइड से तो थ्री सिक्स एक पेयर, थ्री सिक्स एक पेयर और जीरो नाइन एक पेयर बना। अब यहाँ पर हम लोग को डिवाइड करते जाना है। ये जो लाइन मैंने खींच लिया ये इसको आपको पहले से ड्रॉ नहीं करना है, मैंने एक अंदाज से ले लिया कि इतना लाइन्स हमको ड्रॉ करना पड़ सकता है, क्योंकि बार बार वीडियो को पॉज करना पड़ता है, इसलिए ये लाइन मैंने पहले से ड्रॉ कर लिया। अब यहाँ पर फर्स्ट स्टेप में हम लोग को क्या करना है, थर्टी सिक्स किसी के टेबल में आता है उतने ही टाइम में ये देखना है हम लोग को। तो सिक्स के टेबल में सिक्स टाइम में थर्टी सिक्स आता है, तो सिक्स से यहाँ पर हम लोग इसको डिवाइड करेंगे, क्या हो जाएगा हम लोग का सिक्स सिक्स जा सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स हो जाएगा, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, ये थर्टी सिक्स आ गया। अब इस सिक्स को दोबारा लिख देना है और सिक्स और सिक्स का सम कितना होता है, ट्वेल्व होता है। और यहाँ पर इस मिड वाले में क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करने का वर्क करना है, तो सब्ट्रैक्ट कर दिए तो ये कैंसिल हो गया। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, इस नेक्स्ट पेयर को नोट डाउन कर देना है, तो ऐसे नोट डाउन कर दिए। अब यहाँ पर इस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है। क्या हम लोगों को करना पड़ेगा यहाँ पर कि इससे पहले वाले में क्या करते थे, यहाँ पर हम लोग डिजिट को नोट, ये वन यहाँ बचा या कोई भी नंबर बचता था तो आगे वाले को, आगे वाले पेयर को नोट डाउन करते थे। यहाँ पर कोई भी नंबर नहीं बचा है, यहाँ थर्टी सिक्स ही बचा है और ये यहाँ पर ट्वेल्व है। और हम लोग को डिवाइड कितना से करना है, ये टू डिजिट का है, जब भी इसको डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर वन एटलीस्ट वन से स्टार्ट करना होगा, यानी one two one three digit का नंबर बन गया, तो थ्री डिजिट का नंबर टू डिजिट को डिवाइड नहीं कर सकता है। तो हम लोग को क्या करना पड़ेगा, नेक्स्ट का पेयर को भी नोट डाउन कर देना होगा ज़ीरो नाइन को। और ऐसा हम लोग तभी कर सकते हैं जब यहाँ पर ज़ीरो पुट करेंगे। और यहाँ पर ज़ीरो पुट करने के लिए हम लोगों को क्या करना होगा, एक ज़ीरो यहाँ भी पुट करना होगा। तो एक ज़ीरो हम लोग यहाँ पर पुट कर दिए। अब हम लोग को देखना है कि किसके टेबल में थ्री सिक्स ज़ीरो नाइन आ सकता है। ये मेरा ये एक्स्ट्रा लाइन हो गया, इसको इग्नोर करेंगे। तो वन टू ज़ीरो आ गया, थ्री सिक्स ज़ीरो नाइन कितने किसके टेबल में आ सकता है, नाइन किसके टेबल में आ सकता है, नाइन आ सकता है थ्री के टेबल में, थ्री थ्री जा नाइन होता है। फिर सेवन के टेबल में आ सकता है, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, यानी वो यूनिट प्लेस में नाइन हो सकता है। तो थ्री से ही ये डिवाइड हो जाता है, थ्री से one two zero three, three जा थ्री सिक्स ज़ीरो नाइन, यानी कितने टाइम में डिवाइड हुआ, थ्री टाइम में। तो यहाँ पर थ्री लिख देंगे, ये हम लोगों का कैंसिल आउट हो गया।
तो हम लोग का क्या हो गया यहाँ पर, square root अगर हम लोग निकालें तो square root of three six three six zero nine will be equal to six zero three. This will be our answer for this question. Next हम लोग का नंबर है one two zero four zero nine. अब इसको डिवाइड करना है हम लोग को, पेयर बना लिए इस तरह, one two zero four, one two का एक पेयर, जीरो फोर का एक पेयर, जीरो नाइन का थर्ड पेयर। अब हम लोग क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। तो किसके टेबल में ये आ सकता है, थ्री थ्री जा नाइन होता है, फोर फोर जा सिक्सटीन होता है, यानी फोर के टेबल से ज़्यादा हो जा रहा है, थ्री के टेबल से कम हो जा रहा है, तो मैक्सिमम वाला थ्री के टेबल से ही आ रहा है, यानी थ्री थ्री जा नाइन हम लोग यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। थ्री थ्री जा नाइन हो गया, नाइन हो गया। मिड वाले में क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है हम लोग को, ट्वेल्व में नाइन जाएगा तो थ्री बचेगा। और यहाँ पर क्या करना है, उसी नंबर को दोबारा लिख देना है वंस प्लेस के डिजिट को, तो एक ही प्लेस का डिजिट है उसको लिख दिए। थ्री थ्री क्या हो गया हम लोग का, सिक्स हो गया। थोड़ा सा स्पेस छोड़ के इधर लिख देंगे। अब हम लोग को क्या करना है, इसको as it is note down कर देना है ज़ीरो फोर को। तो अब देखना है कि किसके टेबल में सिक्स यहाँ पर है और यहाँ पर थ्री ज़ीरो फोर है। तो वन टू थ्री फोर फाइव यहाँ पर पुट करके चेक करते जाएंगे कि थ्री ज़ीरो फोर या उससे कम कितने टाइम में हम लोग का आता है। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं, अगर हम लोग फाइव से मल्टीप्लाई करें यानी सिक्सटी फाइव फाइव जा करके देखें तो फाइव सिक्स फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव हो जाता है, यहाँ पर ट्वेंटी फाइव हो रहा है, और फाइव सिक्स जा थर्टी हो रहा है, यानी कि ज़्यादा हो जा रहा है, थ्री हंड्रेड फोर से ज़्यादा हो जा रहा है, यानी फाइव टाइम में हम लोग नहीं डिवाइड कर सकते। कितने टाइम में डिवाइड करना होगा, फोर से, यानी सिक्सटी फोर फोर जा कितना आता है, यहाँ पर फोर लिख देंगे, सिक्सटी फोर फोर जा, तो सिक्सटी फोर फोर जा जितना आएगा उतना लिखेंगे, कितना आता है टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स आता है। और यहाँ पर ये वंस प्लेस डिजिट को दोबारा लिख के यहाँ ऐड कर देना है हम लोगों को, ये सिक्सटी एट हो गया, थोड़ा सा स्पेस छोड़ना है यहाँ पर नंबर पुट करने के लिए। अब इन दोनों को क्या करना है, सब्ट्रैक्ट कर देना है। यहाँ फोर है मीन्स कैरी ओवर लेंगे तो यहाँ फोर्टीन हो जाएगा, फोर्टीन में सिक्स जाएगा एट बचेगा, यहाँ पर नाइन हो गया, नाइन में फाइव गया फोर बचा, फोर्टी एट यहाँ पर आ रहा है। और इस जीरो नाइन को यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते हैं, नोट डाउन कर सकते हैं, नेक्स्ट वाले को नोट डाउन कर, कर सकते हैं। अगर दो पेयर को एक साथ नोट डाउन करना होगा उसी केस में जीरो देंगे। जैसे इस क्वेश्चन में देख सकते हैं कि टू पेयर्स को एक साथ नोट डाउन करना था, एक ये पेयर को नोट डाउन किए, उसके बाद इस पेयर को भी नोट डाउन कर दिए, तो दो पेयर एक साथ नोट डाउन करने के लिए हम लोग को क्या करना होगा, ज़ीरो पुट करना पड़ेगा। खैर वैसा इसमें हो नहीं रहा है, दो पेयर हम लोग को नहीं नोट डाउन करना, एक ही नोट डाउन करना है। तो यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर ऐसा नंबर लेना है हम लोग को जिसको उसके वंस प्लेस के डिजिट से मल्टीप्लाई करने पर फोर एट जीरो नाइन आना चाहिए। यानी यूनिट प्लेस में नाइन किस में किस में पॉसिबल है हम लोग का, थ्री के टेबल में पॉसिबल है, थ्री थ्री जा नाइन होता है। दूसरा सेवन के टेबल में पॉसिबल है, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, यानी यूनिट प्लेस में नाइन आता है। तो six eight eighty seven seven जा इतना आएगा six eight four eight zero nine. आप रफ में मल्टीप्लाई करके देख सकते हैं, यानी कितने टाइम में आया, सेवन टाइम में आया हम लोग का फोर एट ज़ीरो नाइन। ये अब क्या हो जाएगा हम लोग का, कैंसिल हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, यानी कि आगे का प्रोसेस नहीं करना, ये हम लोग का आंसर आ गया। So square root of one two zero four zero nine will be equal to three hundred forty seven. This is our answer for this question. Now next question में हम लोग का नंबर है one four seven one three six nine, इसका square root निकालना है। ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है। कैसे अलग है, जब हम लोग यहाँ पर राइट साइड से पेयर लेते हैं तो सिक्सटी नाइन का वन पेयर बना, थर्टीन का वन पेयर बना, फोर्टी सेवन का वन पेयर बना और एक जो है वन वो अनपेयर्ड रह गया। तो अब जो वो अनपेयर्ड रह गया उसी को डिवाइड करना है सबसे फर्स्ट स्टेप में। तो वन किसके टेबल में आता है, वन आता है वन के टेबल में, यानी वन वन जा वन हम लोग का हो गया। अब यहाँ पर सब्ट्रैक्ट करेंगे वन से वन को तो ये तो कैंसिल हो जाना है, और यहाँ पर क्या करेंगे वन और वन को ऐड करेंगे, वन और वन ऐड होके टू हो जाता है, यहाँ पर थोड़ा सा स्पेस छोड़ देंगे। और नोट डाउन किसको करेंगे, फोर्टी सेवन को नोट डाउन करेंगे। तो यहाँ पर टू डिजिट का नंबर है और ये सिंगल डिजिट का नंबर है, तो क्या टू अगर वन से मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी वन से तो ट्वेंटी वन ही आएगा, ट्वेंटी टू से करेंगे तो फोर्टी फोर आएगा, तो वो अलाउड है, यानी कि यहाँ पर टू लिख दिए हम लोग। यहाँ टू लिखते ही यानी कि ट्वेंटी टू टू जा हम लोग को क्या करना है, ये नंबर जो यहाँ पर लाना है। तो कितने टाइम में ला रहे हैं हम लोग, टू टाइम में, ट्वेंटी टू टू जा फोर्टी फोर। और जो ये यूनिट प्लेस का डिजिट लिखा हुआ उसको यहाँ पर दोबारा लिख देना है, लिखते जाना है। अब इसको ऐड कर देना है, ट्वेंटी टू और टू ऐड करेंगे तो ट्वेंटी फोर हो रहा है हम लोगों का, ट्वेंटी फोर हो गया। अब यहाँ पर हम लोग कैंसिल सब्ट्रैक्ट करेंगे, कैंसिल हो जाएगा, सेवन में फोर गया थ्री बचा और ये फोर में फोर गया, ये तो कैंसिल हो गया। अब नेक्स्ट पेयर को नोट डाउन कर देंगे, वन थ्री को नोट डाउन कर देंगे। अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि ट्वेंटी फोर और यहाँ पर थ्री हंड्रेड थर्टीन है, तो टू फोर्टी वन टाइम में ये जाएगा। क्यों जाएगा, क्योंकि अगर टू टाइम में भेजते हैं तो टू टू जब फोर हो जाता है फर्स्ट डिजिट, यानी ये थ्री डिजिट का बनेगा, ये थ्री हंड्रेड थर्टीन से ज़्यादा हो जाएगा अगर टू टाइम में भेजते हैं तो, इसीलिए वन ही टाइम में हम लोग भेजेंगे, यानी टू फोर्टी वन वन जा कितना हो जाएगा टू हंड्रेड फोर्टी वन हो जाएगा। अब 313 में 241 को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं हम लोग, तो क्या मिल जा रहा है हम लोग को, यहाँ पर मिल जा रहा है 72 सब्ट्रैक्ट होके, और ये सिक्स नाइन नेक्स्ट पेयर का जो नंबर है उसको नोट डाउन यहाँ पर कर देंगे एज इट इज़। अब यहाँ पर 241 आया, यूनिट प्लेस में 1 आया, तो यहाँ पर दोबारा 1 लिख के ऐड कर देंगे तो ये कितना हो जा रहा है, 242 हो जा रहा है। अब यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप हम लोग का है, लास्ट स्टेप बोल सकते हैं इसको। क्यों लास्ट स्टेप बोल सकते हैं, क्योंकि अगर यहाँ पर हम लोग 3 पुट कर दें, यानी कि 2 4 2 3 3 जा कितना आ जाता है, इतना ही आ जाता है, जहाँ जो यहाँ पर नंबर लिखा हुआ है सेवन टू सिक्स सिक्स नाइन, तो कितने टाइम में, 3 टाइम में जाएगा, कितना आ जाएगा सेवन टू सिक्स नाइन। ये सब्ट्रैक्ट होके कैंसिल हो गया यहाँ पर हम लोग का। तो root under root under one four seven one three six nine का अगर वैल्यू का बात करें तो हम लोग का आ जाता है one two one three. This is our answer for this question. Now next question देखेंगे हम लोग। सिमिलर तरीके का ये क्वेश्चन है, five seven one two one है। राइट साइड से पेयर ले लेंगे, 21 का एक पेयर हो गया, 57 का एक पेयर हो गया, और 5 जो है वो क्या रह गया हम लोग का, अनपेयर्ड। तो किसके टेबल से इसको डिवाइड करेंगे कि 5 किसके टेबल में आता है, 5 किसी के टेबल में नहीं आता है, उससे कम 4 आता है 2 के टेबल में। 2 टू जा 4 आ जाता है हम लोग का, 2 टू जा 4 आ गया। अब 5 में से 4 सब्ट्रैक्ट किए तो यहाँ 1 बच रहा है, और इस 2 को दोबारा लिख के ऐड कर देंगे तो यहाँ पर हम लोग का क्या हो गया, 4 हो गया। और इस सेवन वन को यहाँ पर नोट डाउन कर देंगे जो नेक्स्ट पेयर का है। अब किसके टेबल में आता है हम लोग का वन सेवन वन के लगभग आ सकता है, उससे थोड़ा कम भी चलेगा। फोर के फोर टू डिजिट के नंबर में फोर के बाद अगर वन पुट करें तो नहीं आता है, टू पुट करें तो नहीं आता है, थ्री में नहीं आता है, फोर में आता है कितना, नहीं थ्री में ही आ जाता है। थ्री के टेबल में आता है कितना, वन सेवेंटी वन से कम। फोर के टेबल में अगर हम लोग डिवाइड करें फोर फोर्टी फोर फोर जा अगर करें तो वन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स आ जाता है। तो थ्री से करेंगे फोर्टी थ्री थ्री जा कितना आ जाएगा हम लोगों का, वन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन आएगा। अब इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, अलेवन में नाइन गया टू, यहाँ सिक्स हो गया हम लोग का, सिक्स में टू गया फोर, और यहाँ पर थ्री और थ्री को ऐड कर देंगे, फोर्टी थ्री और थ्री फोर्टी सिक्स हो गया, यहाँ स्पेस छोड़ देते हैं। अब ये जो नेक्स्ट पेयर है इसको यहाँ पर एज इट इज़ उतार देंगे। अब यहाँ पर हम लोग को देखना है कि वन जो है वो लाना है हम लोग का यूनिट प्लेस में, तो फोर्टी सिक्स है यहाँ पर, वन लाना है तो फोर हंड्रेड सिक्सटी वन के टेबल में आ सकता है या फोर सिक्स नाइन के टेबल में आ सकता है, क्योंकि वन वन जा वन यूनिट प्लेस में आ जाता है और नाइन नाइन जा एट्टी वन उसमें भी वन आता है यूनिट प्लेस में, तो फोर हंड्रेड सिक्सटी नाइन होगा, क्योंकि ये फोर वन टाइम में फोर सिक्सटी वन ही रह जाता है, इससे बहुत ही ज़्यादा छोटा है। तो कितने टाइम में जाएगा, नाइन टाइम में। आप रफ में मल्टीप्लाई करके देखेंगे कि फोर हंड्रेड सिक्सटी नाइन नाइन जा फोर टू टू वन आता है या नहीं। तो इतना आ गया, यानी कि ये हम लोगों का कैंसिल हो गया। तो अब यहाँ पर इसके आगे का प्रोसेस हम लोग का एंड हो गया। अब जैसे यहाँ कैंसिल हो जाएगा लास्ट में, तो हम लोग का square root जो यहाँ पर वैल्यू आया है वही वैल्यू होगा। तो वैल्यू क्या आ गया हम लोग का, root under five seven one two one will be equal to two hundred thirty nine. This is the answer. That's all. We will meet again in some other video. Share this video with your friends and keep watching.